सो, जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने bank nifty का टाइम फ्रेम लगाया है यहाँ पर वन आवर का और चार्ट आप देख सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इलियट वेव थ्योरी के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर दिया गया है ये ऑप्शन, अभी इस वाले ऑप्शन पे जाते हैं। यहाँ पर आप भी देख सकते हैं ये वाले पॉइंट पे इसको क्लिक करते हैं। यहाँ पर आप नहीं सॉरी इसके ऊपर वाले पे यहाँ पे जाते हैं इलियट वेव थ्योरी। देखिए यहाँ पर इलियट वेव जो है ना इम्पल्सिव वेव दिया गया है, उसमें जो कोई भी ट्रायंगल पैटर्न बनता है तो वो कैसे रहता है, उसमें कम्बो वेव कैसे बनता है, उसमें करेक्शन जो आता है जो इस प्रकार से करेक्शन होता है तीन भाग में, ये ए, ये बी और ये सी, ठीक है। तो Elliott wave double combo wave भी होता है, तो हम इसी को सीखने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं मार्केट में जब भी तेज़ी आती है ना, स्पीड से आती है, जो स्पीड पॉइंट बनता है वो बनता है आपका इलियट इम्पल्सिव वेव से। चलिए इसको मैं एक्सप्लेन करता हूँ। तो ये रहा, इसको मोटा कर देते हैं और इसको शो करते हैं यहाँ से, ठीक। ये रहा पॉइंट ए, ठीक, ये करेक्शन आया, फिर ये रहा पॉइंट आपका बी, फिर बी से मार्केट ये गया आपका तीसरे पॉइंट पे, यानी कि इम्पल्स वेव के ये फिर करेक्शन यहाँ पर आया, ठीक है। फिर अब फिर ये यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये मोमेंटम आप देख सकते हैं यहाँ तक, ठीक। ये आप क्या समझ में आ गया होगा आपको। चलिए इसको मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, ये देख सकते हैं। तो देखिए मार्केट यहाँ से शुरू हुआ था ये लेवल से, यहाँ से आप देख सकते हैं। तो मार्केट यहाँ से शुरू होता है तो ये फिर उसके बाद करेक्शन किया, फिर इम्पल्सिव वेव, फिर करेक्शन, फिर इम्पल्सिव वेव। तो इसमें होता क्या है, तीन इम्पल्सिव वेव बनता है। ये बड़ा वाला एक हो गया, दो हो गया, ये तीन हो गया, ठीक है। और इसमें दो करेक्शन आता है, एक और ये दो, यानी कि तीन इम्पल्सिव होता है और दो करेक्शन आता है। ये एक पूरे ट्रेंड का होता है, ठीक है। मतलब कि जब भी मार्केट जो है जहाँ तक जाना होता है ना, तो ये, ये तीन फॉर्म को करता है, ठीक है। जिसमें दो, इसमें तीन इम्पल्सिव वेव होता है और दो करेक्शन होता है, ठीक। उसके बाद क्या करता है देखिए, उसके बाद मार्केट जो है ना यहाँ पर फिर देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये और ये और ये बना रहा है, ठीक है। तो अभी क्या कर सकता है, अभी इसको जज करते हैं, यहाँ पर फिर जाते हैं इंडिकेटर में, ये देखते हैं तो मार्केट क्या कर सकता है, या फिर वो ए बी सी डी के फॉर्म में कोई ट्रायंगल पैटर्न बना सकता है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, या फिर ए बी सी डी पाँच फॉर्म में इस प्रकार से कोई ट्रायंगल बना सकता है, ठीक है। या कर अब क्या कर सकता है, या फिर वो कॉम्बो पैक कर सकता है, कॉम्बो पैक, तो यानी कि ये इस प्रकार से यहाँ पर जो है ना साइडवे स्टेप का हो सकता है, उसके बाद वो मोमेंटम दिखाएगा, ठीक।
या फिर क्या कर सकता है, वो करेक्शन कर सकता है। ये करेक्शन क्या होता है, जैसे ये यहाँ से ऐसे आएगा फिर ये ऐसे आएगा, तो ये करेक्शन भी कर सकता है। तो करेक्शन कहाँ तक आ सकता है, या फिर ये डबल कॉम्बो पैक कर सकता है। डबल कॉम्बो पैक का मतलब होता है कि वो क्या करेगा, ऐसे आएगा, ऐसे आएगा, फिर ऐसे आएगा, फिर यहाँ से ये करके फिर आएगा, ठीक है, ठीक, फिर यहाँ से ये सेलिंग प्रेशर बनाएगा, तो ये मोमेंटम भी कर सकता है। तो ये इनमें से कुछ ना कुछ ये करेगा, ठीक है। तो टेक्निकल एनालिसिस आपको आता है तो इलियट वेव थ्योरी आपको आना चाहिए, ठीक है। तो ये पॉइंट मार्केट कर सकता है, ठीक है। तो पांच पॉइंट जो मैंने आप लोगों को बताया, ये इलियट वेव का तरीका है, समझने का तरीका है। इसके बाद जो है ना ये करेक्शन कर रहा है, करेक्शन में आप देखिए ये कर रहा है, तो इसमें ये यहाँ से करेक्शन किया, फिर आगे का फिर इम्पल्सिव मूव दिखा के फिर यहाँ से ये फिर करेक्शन भी कर सकता है, ठीक है। यहाँ पर जिसे डब्ल्यू एक्स वाई जेड भी बोला जाता है, इसे कम्बो पे बोला जाता है। तो अधिक जानकारी के लिए आप प्लेलिस्ट में विजिट कर सकते हैं और technical analysis of financial market playlist को विजिट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर इलियट वेव थ्योरी को एक्सप्लेन किया हुआ है। तो यहाँ पर मार्केट अभी करेक्शन कर सकता है, तो करेक्शन कहाँ तक आ सकता है, ठीक है। चलिए, तो करेक्शन जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये, ये यहाँ तक दिखाई दे रहा है इकतालीस पाँच सौ तक। इकतालीस पाँच सौ को ब्रेक करेगा तो यहाँ पर फिर जो है ना ये मार्केट जो है ना हो सकता है कि ये यहाँ तक करेक्शन करे, चालीस, चालीस हज़ार, इकतालीस हज़ार के आसपास तक करेक्शन करे। तो उसके लिए आप फिबोनाची रिट्रेसमेंट भी लगा सकते हैं और इस प्रकार से एनालिसिस करना सीख सकते हैं। देखिए, क्योंकि मार्केट को एनालिसिस करना टोटल जो है ना इलियट वेव का खेल है, इलियट वेव थ्योरी का ही खेल है। तो देखिए, जैसे मैंने आपको समझाया, अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।